बहुत स्वागत है विद्यार्थियों। आज हम कक्षा 9th का प्रेमचंद के फटे जूते पाठ के प्रश्नोत्तरों को कर रहे हैं, तो बने रहिए आप अंत तक। वीडियो को अक्षरंश देखिए, शुरू से लेकर अंत तक देखिए और इम्पोर्टेंट प्रश्नों को आप लिखते रहिए, क्योंकि आपका जो सिलेबस है मैं आपको अनवरत स्कूल की बातें ही करवा रहा हूँ। यदि आप उसी क्रम में ठीक उसी प्रकार पढ़ रहे हो ईमानदारी के साथ तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपका सिलेबस ठीक वैसे ही हो जाएगा। निसंकोच कीजिएगा भाई, लाइक शेयर भी करते रहिएगा। यदि आपको कुछ अच्छा लगता है तो कमेंट लिखकर ज़रूर बताइएगा, और यदि आपको कुछ अच्छा नहीं लगता है तो भी आप कमेंट लिखकर ज़रूर बताइएगा कि इसमें क्या कमी आपको नज़र आती है। आपका एक लाइक, एक कमेंट मुझे नई ऊर्जा प्रदान करता है ताकि मैं आपके लिए सुधार करके और अच्छे से वीडियो तैयार कर सकूं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो भाई वीडियो को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं, पहला प्रश्न है, हरिशंकर परसाई ने प्रेमचंद का जो चित्र हमारे सामने प्रस्तुत किया है उससे प्रेमचंद के व्यक्तित्व की कौन कौन सी विशेषताएं उभरकर सामने आती हैं। प्रेमचंद की व्यक्तिगत विशेषताएं भाई, प्रेमचंद का व्यक्तित्व बहुत ही सीधा साधा था और उनके व्यक्तित्व में दिखावा नहीं था। प्रेमचंद एक स्वाभिमानी व्यक्ति थे। किसी और की वस्तु मांगना उनके व्यक्तित्व के खिलाफ था। उन्हें समझौता करना मंजूर नहीं था। वे परिस्थितियों के गुलाम नहीं थे। किसी भी परिस्थिति का डटकर मुकाबला करना उनके व्यक्तित्व की विशेषता थी। दूसरा प्रश्न है, उसको छोड़ देना है। तीसरा प्रश्न आप कर रहे हैं, नीचे दी गई पंक्तियों में निहित व्यंग्य को स्पष्ट कीजिए। जूता हमेशा टोपी से कीमती रहा है, अब तो जूते की कीमत और भी बढ़ गई है और एक जूते पर 2500 टोपियां निछावर हैं। तुम पर्दे का महत्व नहीं जानते, हम पर्दे का पर कुर्बान होते हैं। जिसे तुम घृणित समझते हो उसकी तरफ हाथ नहीं पाँव की उंगली का इशारा करते हो। तो तीन ये पंक्तियां हैं अलग अलग से, इनका हम पहले एक एक का करेंगे, इनमें व्यंग्य स्पष्ट करेंगे। यहाँ पर पहले मैं जूते का आशय है समृद्धि से, तथा टोपी मान मर्यादा और इज्जत का प्रतीक है। वैसे तो इज्जत का महत्व संपत्ति से अधिक है, परंतु आज की परिस्थितियों में इज्जत जो समाज के समृद्ध एवं प्रतिष्ठित लोगों के सामने झुकना पड़ता है।
अगला है, यहाँ पर्दे का संबंध इज्जत से है। जहाँ कुछ लोग इज्जत को अपना सर्वस्व मानते हैं तथा उस पर अपना सब कुछ न्यौछावर करने को तैयार रहते हैं, वहीं दूसरी ओर समाज में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनके लिए इज्जत महत्वहीन होती है। अगला जो प्रश्न है भाई, प्रेमचंद, इसी का तीसरा जो भाग है, प्रेमचंद गलत वस्तु या व्यक्ति को इस लायक नहीं समझते थे कि उनके लिए अपने हाथ का प्रयोग करके हाथ के महत्व को कम करें, बल्कि ऐसे गलत व्यक्ति या वस्तु को पैर से संबोधित करना ही उनके व्यक्तित्व का महत्व के अनुसार उचित है। अगला प्रश्न है भाई, पाठ में एक जगह पर लेखक सोचता है कि फोटो खिंचाने की अगर यह पोशाक है तो पहनने की कैसी होगी, लेकिन अगले ही पल यह विचार बदलता है कि नहीं, इस आदमी की अलग अलग पोशाकें नहीं होंगी। आपके अनुसार इस संदर्भ में प्रेमचंद के बारे में लेखक के विचार बदलने की क्या वजह हो सकती है? तो भाई पहले लेखक प्रेमचंद के साधारण व्यक्तित्व को परिभाषित करना चाहते हैं कि खास समय में ये इतने साधारण हैं तो साधारण मौकों पर ये इससे भी अधिक साधारण होते होंगे, परंतु फिर बाद में लेखक को ऐसा लगता है कि प्रेमचंद का व्यक्तित्व दिखावे की दुनिया से बिल्कुल अलग है, क्योंकि वे जैसे भीतर हैं वैसे ही बाहर भी हैं। अगला है, आपने यह व्यंग्य पढ़ा, इसे पढ़कर आपको लेखक की कौन सी बातें आकर्षित करती हैं? तो भाई लेखक एक स्पष्ट वक्ता है। यहाँ बात को व्यंग्य के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है। प्रेमचंद के व्यक्तित्व की विशेषताओं को व्यक्त करने के लिए जिन उदाहरणों का प्रयोग किया गया है वे व्यंग्य की ओर भी आकर्षक बनाते हैं। व्यंग्य को और भी, ये ना व्यंग गलत लिख रखा है भाई, ये आएगा व्यंग्य को और भी आकर्षक बनाते हैं। कड़वी से कड़वी बातों को अत्यंत सरलता से व्यक्त किया है। यहाँ प्रत्यक्ष रूप से समाज के दोषों पर व्यंग्य किया गया है। अगला जो प्रश्न है भाई, पाठ में टिल्ले शब्द का प्रयोग किन संदर्भों को इंगित करने के लिए किया गया है? पाठ में टिल्ले शब्द का प्रयोग मार्ग की बाधा के रूप में प्रयोग किया गया है। प्रेमचंद ने अपनी लेखनी के द्वारा समाज की बुराइयों को प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। ऐसा करने के लिए उन्हें बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है। अगला जो प्रश्न है, प्रेमचंद के फटे जूते पाठ के आधार पर परसाई जी ने व्यंग्य लिखा है। आप भी किसी व्यक्ति की पोशाक को आधार बना करके व्यंग्य लिखिए। तो वैसे विद्यार्थियों, ये है ना, कोई इंपॉर्टेंट प्रश्न नहीं है, इसको राइट डाउन नहीं करना है। महावीर प्रसाद द्विवेदी एक प्रसिद्ध रचनाकार हैं। जीवन भर इन्होंने सरस्वती की उपासना की है, इसी कारण लक्ष्मी इनसे रूठी रही। अरे भाई, अगर थोड़ी सी पूजा लक्ष्मी जी की भी कर देते तो क्या सरस्वती रुष्ट हो जाती? आपके अन्य मित्रों ने तो सफलता की सीढ़ी पार कर ली, परंतु इस दौर में आप थोड़े पीछे रह गए। अगर थोड़ा मन लगाकर चलते तो अकेले नहीं रह जाते। अगला प्रश्न है, आपकी दृष्टि में वेशभूषा के प्रति लोगों की सोच में आज क्या परिवर्तन आ रहा है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर लिखना है आपको। तो पहले वेशभूषा का प्रयोग शरीर ढकने के उद्देश्य से किया जाता था। परिवर्तन समाज का नियम है, इसलिए समय के बदलते रूप ने वेशभूषा की परिभाषा बदल दी है, परिभाषा को बदल दिया है। आज की स्थिति ऐसी हो गई है कि लोग फैशन के लिए इसका प्रयोग कर रहे हैं और समय के परिवर्तन के साथ साथ अगर कोई स्वयं को न बदले तो समाज में उसकी प्रतिष्ठा नहीं बनती है। स्वयं को समाज में प्रतिष्ठित करने के लिए लोग आर्थिक क्षमता से बाहर जाकर वेशभूषा का चुनाव करते हैं। आज वेशभूषा केवल व्यक्ति की जरूरत न होकर उसके व्यक्तित्व का एक अंग, अभिन्न अंग बन चुका है। तो विद्यार्थियों, ये हमने जो प्रश्न हैं कर लिए हैं, जिनको अपनी कॉपी में, अपनी नोटबुक में आपको राइट डाउन कर लेना है, अच्छे से याद कर लेना है। बने रहिए अगले वीडियो तक। अगले वीडियो में मैं आपका अगला जो लेसन है, एक कहानी यह भी मृदुला गर्ग का, उसका हम अनुवाद भी करेंगे और उसके अभ्यास के प्रश्नों को भी करेंगे। तो विद्यार्थियों, वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखा कीजिएगा, खूब शेयर कीजिएगा। कुछ समझ में नहीं आता है तो आप मेरी तौहीन भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं है। आप मुझे कह सकते हैं कि सर हमें अच्छा नहीं लगता है। हाँ, यदि अच्छा लगता है तो भाई विद्यार्थियों कमेंट लिख करके ज़रूर बताया करें, मेरा हौसला बड़ा बढ़ता है। यदि आप हो तो मैं हूँ, आपके बिना मैं नहीं हूँ। तो आपका और हमारा साथ, हमारा प्यार इसी तरह से बना रहे। इसके लिए जय हिंद, जय भारत।